दोस्तों नमस्कार, मैं हूं राघव शर्मा रमन, Jai Ghosh यूट्यूब चैनल की तरफ से। आज मैं उत्तर प्रदेश के बाबा विश्वनाथ की नगरी बनारस और बनारस के सारनाथ में उपस्थित हुआ हूं। आप बोर्ड देख रहे हैं द चाइनीज बुद्धिस्ट टेम्पल, और इधर सामने चाइनीज बुद्धिस्ट टेम्पल का बड़ा सा गेट है जो सदियों पहले निर्माण किया गया था। ये बुद्धिस्ट टेम्पल चाइनीज राजाओं के द्वारा या वहाँ के शासकों द्वारा बनवाया गया है। और यहाँ ह्वेन सांग आया हुआ था और ह्वेन सांग के समय में यहाँ पे हर्षवर्धन का राज्य हुआ करता था। उसी समय यह टेम्पल बनाया गया था और यह टेम्पल आज भी अस्तित्व में है। और ये सामने देख रहे हैं बड़ा सा हॉल बना हुआ है। इस हॉल में जो है <clears throat> ह्वेन सांग की मूर्ति आपको अभी हम दिखाते हैं। ये बड़ा सा कैंपल है, कैंपस है जो करीब ग्यारह बीघे के इस क्षेत्र में विस्तृत है। इसमें बगीचा भी है, इधर लान भी है और उधर मेन टेम्पल है। सामने जो देख रहे हैं सीढ़ी के अंदर जाएंगे तो इधर आपका मेन टेम्पल जो चाइनीज द्वारा बनाया गया है वो है। साथियों, जैसा कि हम देख रहे हैं कि इधर सामने ह्वेन सांग की आदमकद प्रतिमा है। उनके हाथ में जो है एक धर्म का प्रतीक है और वे भारत में आए थे जब भारत में हर्षवर्धन का शासनकाल हुआ करता था। हर्षवर्धन भारत का प्रतापी राजा हुआ करते थे और उनके शासनकाल में इस देश का उत्तरोत्तर विकास हुआ। यह सामने जो देख रहे हैं ये लुम्बिनी, बोधगया, सारनाथ और कुशीनगर, ये चार प्रमुख स्थल हैं जहाँ पर ह्वेन सांग भारत में आता है और इन बुद्धिस्ट स्थलों का भ्रमण करता है और वहाँ से अध्ययन करने के लिए प्रेरित होता है। साथियों, हम बता दें कि यह जो है आ, सारनाथ रेलवे स्टेशन के ठीक बगल में स्थान है और इस स्थान पर आ, सामने जो है आ, रोड के buddha temple है जहाँ पर ह्वेन सांग बौद्ध भिक्षु के रूप में यहाँ पर आया हुआ था। ये टेम्पल जो है हर्षवर्धन के समय आ, में जब ह्वेन सांग आया था तो वह एक भिक्षु के रूप में आया हुआ था और पूर्ण भिक्षु हो चुका था। थोड़ा सा मैं बताना चाहूँगा कि ह्वेन सांग के सम ह्वेन सांग जो है जब भारत में आया था तो उसकी उम्र मात्र बीस वर्ष की अवस्था में थी। अब हम इधर चल रहे हैं, सामने इधर लान में देख रहे हैं कि एक तरफ जो है धर्म चक्र और दूसरी उसी के ठीक बगल में महात्मा बुद्ध की एक बड़ी सी प्रतिमा लगी हुई है जो देखने में बहुत ही आकर्षक है।
धर्म चक्र जो देख रहे हैं, ये धर्म चक्र है। धर्म चक्र में करीब छत्तीस तिलियां हैं और ये धम्म चक्र बौद्ध धर्म में धम्म चक्र के नाम से जाना जाता है और यह जो है धर्म का प्रतीक है। इधर महात्मा बुद्ध को आप देख रहे हैं, ध्यान मुद्रा में एक मूर्ति है और नीचे भिक्षुओं की भी मूर्ति लगाई गई है। मूर्ति बनी हुई है, भिक्षु हैं देख रहे हैं, जो हिरन है और छोटे-छोटे ये चार जो है, सात जो है भिक्षु बैठे हुए हैं। धर्मचक्र का प्रतीक है। ऊपर महात्मा बुद्ध ध्यान की मुद्रा में बैठे हुए हैं। उधर सामने आप देख रहे हैं कि <clears throat> जो आ, हमारा राष्ट्रीय प्रतीक है सिंह का, जो हमारे आ, देश में आ, लगाया जाता है। चारों चार तो चारों तरफ चार सिंह हैं। और फिर हम चलते हैं आगे। साथियों, मैंने पहले ही बताया था कि एक दानदाता जो चाइनीज़ थे, उन्होंने ग्यारह बीघे ज़मीन को दान के रूप में दिया था, जिसमें से यह विशाल मंदिर जो हरा भरा फुलवारी है, वाटिका है, ये सौ प्लांट्स लगे हुए हैं और ठीक इसके बगल में बगीचा है। कुल मिलाकर के ग्यारह बीघे में यह बगीचा, गार्डन या और यह चाइनीज बुद्धिस्ट टेम्पल है, सब विस्तृत है। यहाँ पे दूर दराज से प्रतिदिन हजारों की संख्या में टूरिस्ट दर्शनार्थी आते हैं और <clears throat> महात्मा बुद्ध की प्रतिमा का चरण स्पर्श करके उनको नमन करते हैं और अपनी श्रद्धा भक्ति को व्यक्त करते हैं। साथ ही उनसे मिलने वाले आशीर्वाद से अपनी मनोकामना को भी पूर्ण करते हैं। आप देख रहे हैं कि ये बड़ा सा विशाल दरवाज़ा है जो चाइनीज मंदिर में प्रवेश करने के लिए आपको विवश कर देता है। <clears throat> यह जो चाइनीज मंदिर है साथियों, आप देख रहे हैं कि सामने महात्मा बुद्ध की बड़ी सी मूर्ति लगी हुई है। बड़े-बड़े चार खंभे दिख रहे हैं आपको और सामने जो तस्वीरें हैं और कुछ सामान रखा हुआ है। यह बहुत ही आकर्षक और ऐतिहासिक मंदिर है। साथियों, मैं बताना चाहूँगा कि ह्वेन सांग <clears throat> का जन्म जो है छः सौ दो दो ईस्वी में लियो यंग में हुआ था और वह चीन में तांग शासन के समय पैदा हुआ था। दक्षता के बल पर वह तेरह वर्ष की अवस्था में भिक्षु बन गया था और भिक्षु बनने के बाद उसकी उम्र मात्र पंद्रह साल की थी। वह छः सौ बाईस ईस्वी में बीस वर्ष का जब पूर्ण हुआ तो वह पूर्ण भिक्षु बन गया तथा उसके मन में भारत भ्रमण की इच्छा आई। साथ ही उसने दुनिया के अन्य बौद्धिस्ट देशों में भी भ्रमण करने का प्रयास किया। छः सौ चौबीस ईस्वी में वह मूल पाठ का अध्ययन हेतु भारत में आता है और छः सौ तीस ईस्वी तक वह कई देशों की यात्रा करते हुए अफगानिस्तान के रास्ते भारत में प्रवेश करता है और यहाँ अनेक भिक्षुओं से मिलते हुए वह लुम्बिनी, कुशीनगर, नालंदा, वैशाली का भ्रमण करते हुए सारनाथ में आता है। दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा कि ह्वेन सांग जो चीनी यात्री था, बौद्ध भिक्षु था और वह भारत के मूल पाठ का अध्ययन करने के लिए महात्मा बुद्ध या बुद्धिस्ट से संबंधित जो मूल पाठ था उसके अध्ययन करने के लिए नालंदा विश्वविद्यालय जो बिहार में स्थित है वहाँ पर छः वर्षों तक अध्ययन किया, मूल पाठ का अध्ययन किया। इसके बाद उसने एक पुस्तक लिखी है, आ, उस पुस्तक में उसने भारत के इतिहास को वर्णन किया है। उसकी पुस्तक का नाम है सियुकी, जिसमें उस समय के हर्षवर्धन के शासनकाल का जो ग्लोरियस हिस्ट्री थी या जो गोल्डन पीरियड था, उस पुस्तक में उसने वर्णन किया है। यहाँ की सभ्यता, यहाँ की संस्कृति, यहाँ शासन की व्यवस्था, धर्म, अध्यात्म की क्या स्थिति है, उसके पुस्तक जो सियुकी है उससे आप पढ़ करके जान सकते हैं। साथियों, यहाँ पर आने के लिए सारनाथ रेलवे स्टेशन है और सारनाथ रेलवे स्टेशन से कुछ ही किलोमीटर, लगभग पंद्रह किलोमीटर की दूरी पर जो बनारस कैंट स्टेशन है, बगल में ही कुछ ही दो चार किलोमीटर के अंतराल में आपको तमाम रोड्स और हाईवे भी मिल जाएंगे, जहाँ से, और इसके अलावा यहाँ पर एरोप्लेन से भी आ सकते हैं और रेल से भी आ सकते हैं, आ, ये सड़क मार्ग से भी आ सकते हैं और आ, हर तरह से आपको आने में कोई कठिनाई नहीं होती है। ये चाइनीज़ बुद्धिस्ट टेम्पल है, आप चारों तरफ देख रहे हैं। आप इस वीडियो को देखें, अधिक से अधिक लाइक करें और सब्सक्राइब करें। जय हिंद, Jai Ghosh.